Hey guys, welcome back to our channel Facts Homey तो दोस्तो आज हम इस वीडियो में दस ऐसे Facts जानेगे जो आपका दिमाग चकरा देंगे So let's get started दोस्तो आज हम आपको ऐसे ही दोनों ब्रेंस में कम्पेर करने जाएं दोस्तो पहले यहां के सामने है, डोल्फिन के sa million का brain दोस्तो देखो। तो पिदोनों में कितनी similarities और यह रहा आपका shark का brain जो बिल्गूल कितना पतला है और इसको अगर हम compare करें डॉल्पिन के ब्रेन के मुकाबले तो इसका दिमास बहुत चोटा ऐसा आपका जबी शार्ट बहुत खुंखार होती है Fact No.1 दोस्तों कि आप जानते हैं कि अगर आप पुरा की बीचों बीच से छेद को निकालते हैं तो अगर आप इस छेद के इन दर कूलेंगी तो आपको उसके आरबारत जाने में 42.5 seconds लग्रेंगे यहां दोस्तो अगर आप हमारे प्रित्वी के एक कौने से कूलते हो तो आपको 42 दिनेट और 16 सेकंड लगेंगे दूछे चाइट से निकलने के लिए फैक नमबर वन दोस्तो आपके गर में फूल पौदे या आप ने कभी न कभी देखे या अजीब हो जरी फूलों के बारे में सुना जरूर हो है तो दोस्तो नमें से एक तूल है एरि रो फीशिय अ फ्लोवर। दोस्तो इसकी खाहबात यह है की यह साथ साल में प्रिक ही बार फूलता है और वो भी तरक आखरी तथक दिनों में इसके बाद backyard ने जाता है अप अपने अपने कभी न कभी इस ना किसी होटल में जरूरी थेरे होगे, या आपने कभी न कभी अजीब उगरी होटलों की बातें सुनी नहीं होंगी, और दोस्तों आज हम आपको एक ऐसे होटल को इस बात बताने जा रहे हैं, असाही रियोतन एक नाम होटल है, जो जपा आप को रखी गई है जब आप इस होटल में ठहरते हैं या आप जो भी अंतर करोगे वो 24 गूंके लाइब स्ट्रीम होएगा उनके यूट्यूब चैनल को जी हाँ दोस्तों पैक नंबर 4 किलर दोस्तों आपके शहर में आपने कभी ना कभी न्यूज में अजीब हो गरीब किल होगा घाल is अएक सब्सक्राइब के या इन अब शखत है जो कि अभी 10-10 आदमीयों को ख़ा चुगा है मार कर शомक्राइब कर दोस्तों आपने सी छाई ये लड़कीयों में जादा फैट होता है और उनके अंदर जादा कैलोक्ष्ट्रोल की उत्पादता होती है इसलिए यह इसलिए वह उस तो आपने कभी ना कभी पैंट्स तो पैने ही हो चाहे आप गलोब बॉय हो और दोस्तों कि आपने कभी ऐसी पैंट देखिये इसके जरीए हम कहीं भी उठ और बैठ सकते हैं या फिर उस पैंट के पीछे दो पैर लगे हो फिर की तरह दोस्तों हाँ ऐसी पैंट बन चुकी है जो अलोबर वर्ल्ड में अवलेबल है यह रही क आपने कभी न कभी बिज्री कड़कती हुई जरूर्ड देख लोगे अश्माने और दोस्तों आरे हम आपको ऐसी जगह के बारे में बताने जा रहे हैं जहां चौबीज गंटे बिज्री कड़कती है एक गंटे में 280 बार बिज्री कड़कती है और पूरे साल में 160 रा लगत पार बिज्री कड़कती है यहां दोस्तों ऐसी लोकेशन बैनी जूला में पाई जाती है और यहां इसको क्याटम गुंबा लाइटिंग भी कहा जाता है